Hello and welcome back दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे चैनल Success knowledge पर। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, आज की इस क्लास पर हम लोग किरण प्रकाश की रे ऑप्टिक्स को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिस पर हम लोग ना लाइव सुबह डेली अपनी सात बजे क्लास होती है। आज की क्लास बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन को आज हम डिस्कस करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन लिख लीजिए। इस पर आपके देखिए तेरह नंबर आपके जो डिपेंड है इन्हीं डेरिवेशंस पर डिपेंड है। और ये डेरिवेशन कौन कौन से हैं, आपको पांच डेरिवेशन पढ़ने पड़ेंगे, पांच डेरिवेशन और दो थ्योरिकल डेरिवेशन, यानी कि टोटल सात डेरिवेशन से आपके क्या है तेरह नंबर कंप्लीट हो जाएंगे। अगर ये टोटल सात डेरिवेशन आप कर लेते हैं तो तेरह कंप्लीट हो जाएंगे। एक डेरिवेशन मैं आपको कल करा चुका हूं, जो कि मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, दिखा देता हूं। चलिए देखिए, ये डेरिवेशन था अपना, कल मैंने आपको बताया था किसी गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र, पूरा दिखा देता हूं हल सहित आपको। देखिए यहाँ तक हमने इसको प्रूव कर लिया था और क्या बाद में फार्मूला निकल के आया था N two upon N one minus upon R equal to N two upon V minus N one upon U. ये हमने कल प्रूव किया था। इसी से आज का जो डेरिवेशन है ना, वो ये फार्मूला लगेगा तभी प्रूव होगा। जिस जिसको बच्चे को ये फार्मूला नहीं याद तुरंत नोट कर लीजिए, N two minus N one upon R बराबर N two upon V minus N one upon U, ये याद कर लीजिए। ठीक है, चलते हैं अपने डेरिवेशन पर। तो देखिए ये भी डेरिवेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पांच अंक दिलाएगा आपको बोर्ड एग्जाम पर, तो एक भी वीडियो को स्किप नहीं करना, पूरी वीडियो अंत तक देखनी है यार, नोट करना है, लाइफ का सवाल है यार, यही आपके आपको 90 प्लस दिलाएंगे, आपका गौरव और आपका नेम ऊंचा करवाएंगे। तो आप इनको कंप्लीट करिए ना, इनसे दूर क्यों भाग रहे हैं, इनसे अपना रिश्ता बनाइए। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, पतले लेंस के द्वारा अपवर्तन का सूत्र। तो सर्वप्रथम एक बात है कि इस पर कोई एक पतला लेंस है तभी कह रहा है पतले लेंस के द्वारा, या फिर बोल सकता है एक पतले लेंस के द्वारा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक पतला लेंस बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ, एक पतला लेंस बना लेता हूँ। देखिए लेंस अपना थोड़ा सा ये बन गया है, ठीक है, छोटा लेंस मैंने बनाया है। आप लोग ये अपना एक लेंस बन गया। इस पे सपोज करो यहाँ पे इसका एक कट पॉइंट है, तो यहाँ पे हम लोग इससे एक जो है ऑप्टिक्स निकाल देंगे, जहाँ पे हमें वस्तु रखना है। सपोज करो इस पे हमें वस्तु रखेंगे, फोकस लगाएंगे। तो देखिए ये एक लेंस हो गया। इस लेंस को हम लोग मान लेते हैं एल लेंस है। इसकी जो मोटाई मान लेते हैं ध्रुव पी वन है और ये पी टू है, इनकी दोनों को आपस में मोटाई क्या मान लेते हैं, मोटाई इसकी टी मान लेते हैं, और ये ध्रुव क्या है इसके दोनों पी वन पी टू है। ध्रुव आपका पी होता है, तो मैंने दो दो ध्रुव है इसमें, तो मैंने P one P two let कर लिया। कोई दिक्कत, किसी को कोई दिक्कत यहाँ तक? अगर कोई दिक्कत नहीं ना तो जल्दी से कमेंट करके बताइए, मैं तुरंत आगे चलता हूँ। इसी लाइव क्लास में आप कमेंट करिए, किसी को यहाँ तक कोई दिक्कत?
नो दिक्कत, नो दिक्कत, ठीक है विपुल जी, चलते हैं आगे। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या दिया गया है कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये डेरिवेशन है, तो इस पे देखिए अब अगर हम यहाँ पे वस्तु रख दें, ओ पर वस्तु रखी जाती है, जैसे गोली दर्पण में आपने पढ़ा होगा, ओ पर अगर हम वस्तु रखते हैं और यहाँ से टॉर्च से फोकस लगाते हैं इस लेंस पर, तो यहाँ से क्या होगा, इस यहाँ पे हमने लेंस लगाया तो जैसे ही ये वाला लेंस एक, एक बार तो क्रॉस करेगा, लेकिन जैसे ही इस लेंस से हमारा प्रकाश गुजरेगा तो दो भागों में टूट जाएगा। याद रखना कितने भागों में टूट जाएगा दोस्तों, दो भागों में टूट जाएगा। और जब दो भागों में टूट जाएगा तो हम लोग डाटेड करेंगे और एक भाग को यहाँ से मिला देंगे। अब देखिए हमने डाटेड किया है तो यहाँ पे बहुत कम प्रकाश आया है, इमेजिनरी प्रकाश आया है, इसलिए इसे हम मान लेंगे I dash. अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो ज़्यादा प्रकाश आएगा, पहले क्या होगा, ज़्यादा प्रकाश आएगा, इसलिए इसे मान लेंगे आई। जिन भाइयों के समझ में नहीं आया वो इतना करें, यहाँ पे वस्तु रखें और जैसे ही इधर प्रकाश मारें तो सबसे इधर जो माने वो I dash माने। याद रखना है आपको, ये पॉइंट आपको याद रखना है। यहाँ पे कम प्रकाश आएगा, क्यों कम प्रकाश आएगा, ये जो लेंस होगा ना, ये लेंस इस पर पूरा प्रकाश देगा, लेकिन इसकी परछाई जो होगी, इस लेंस की जो परछाई होगी वो कहाँ बनेगी, आगे बनेगी। तो ये इसकी परछाई है, इसलिए मैंने इसे I dash let कर लिया है। अब आपको पता होगा कि जो इधर की ओ, ओ, ओ होता है, ये वस्तु की दूरी होती है, दूरी हमेशा यहाँ से नापी जाती है, तो दूरी हमेशा यहाँ से ना मापी जाएगी, तो इसकी दूरी क्या होती है, यू होती है। अब ये आई है, ये प्रतिबिंब की दूरी है, तो प्रतिबिंब की दूरी क्या, ये प्रतिबिंब है। अब यहाँ पे ये वस्तु था तो ये दूरी थी, तो वस्तु की दूरी क्या होती है, यू, तो हमने you let कर लिया। अब ये प्रतिबिंब की दूरी है, आई क्या है अपनी प्रतिबिंब की दूरी, तो इधर से अगर हम दूरी की बात करें तो प्रतिबिंब की दूरी क्या होती है, वी, क्योंकि आई इमेजिनरी प्रतिबिंब है। तो हम ये इसकी अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ तो इसकी वी कर लेता हूँ, क्योंकि ये आई है और ये I dash है, तो यार इसकी अगर मैं वी डैश कर लूँ तो किसी कोई प्रॉब्लम है क्या, कमेंट करके बताओ जरा सा। इतनी बात जिसके समझ में आ गई ना, सब कुछ समझ में आ गया यार, कुछ नहीं बचा इस पर। ये अपना एन वन है, ये एन वन क्या है, विरल माध्यम है, इसमें दो माध्यम बन जाते हैं, और ये एन टू अपना सघन माध्यम है। कौन सा माध्यम है, एन टू सघन माध्यम है, ठीक है। अब बताइए यार कमेंट करके किस किस भाई के समझ में नहीं आया, जिसके समझ में ना आया हो ना मैं दोबारा समझा दूंगा एक बार से, बट कमेंट करके आप बताइए। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, यही डेरिवेशन बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। देखिए सात सेट बनते हैं, किसी ना किसी दो से तीन सेटों पर ये डेरिवेशन रखा हुआ मिलता है, तो आप लोग इसे नॉर्मल ना समझें, बहुत ही अच्छा डेरिवेशन। देखिए कह रहा था किसी एक, खुद कह रहा था किसी लेंस के द्वारा अपवर्तन का सूत्र, तो हमें एक लेंस बना लिया, लेंस पर हमें अब हम जानते हैं कि इस पर एक होल करेंगे, जैसे ही हम लोग होल करेंगे क्योंकि यहाँ पे वस्तु रखेंगे, जब हम लोग इस पर वस्तु रखेंगे और इधर फोकस लगाएंगे तो जैसे ही फोकस लगाएंगे तो प्रकाश अपना इधर आ जाएगा, लेकिन इसकी छाया इधर बनेगी। तो ये प्रकाश आ रहा है, इधर प्रतिबिंब है, तो इधर हम लोग आई मान लेंगे, इसको I dash मान लेंगे। ये ओ वस्तु रखी थी तो वस्तु की दूरी अपनी यू होती है, इसे you let कर लेंगे। आई अपनी प्रतिबिंब है तो प्रतिबिंब की दूरी वी होती है, और इधर ये प्रतिबिंब था तो इसको हमने वी डैश माना था, I dash, तो इसको वी डैश मान लिया, ठीक है। ये सघन माध्यम, ये सब विरल माध्यम, ये सघन माध्यम, किस किस के समझ में नहीं आया कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए, ठीक है।
अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, मैं एक बात आपको समझाऊंगा। जब दोस्तों ये वस्तु का कार्य करेगा, समझिएगा इसमें थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू यही आपको समझना है। जब ये बिंदु अपना वस्तु का कार्य करेगा तो इसके लिए ये प्रतिबिंब का कार्य करेगा। एक समय एक बार ये वस्तु का कार्य करेगा और एक बार ये वस्तु का कार्य करेगा। जब ये वस्तु का कार्य करेगा तो ये अपना प्रतिबिंब का कार्य करेगा, और जब ये प्रतिबिंब का, जब ये वस्तु का कार्य करेगा तो इसके लिए ये प्रतिबिंब का कार्य करेगा। इतनी सी बात आपको याद रखना है, ठीक है। डेरिवेशन हो गया, मान लो डेरिवेशन हो गया, इस पर कुछ नहीं बचा, ठीक, मैंने कुछ नहीं छुआ। आपको थ्योरी यही लिखनी है। माना कोई एल एक लेंस है जिसका ध्रुव P1 व P2 है, बिंदु O पर वस्तु रखी है जिससे, जिससे दूरी ओ, इधर O मान लेते हैं, बिंदु O डैश मान लेते हैं इसको, O डैश से O तक के बीच की दूरी U है तथा O से I के बीच की दूरी V है तथा O डैश से I डैश के बीच की दूरी V, वी डैश है। इस पर दो माध्यम है, विरल और सघन माध्यम। दो माध्यम है, कितने माध्यम है? दो माध्यम है, विरल और सघन माध्यम। इतनी सी थ्योरी आपको लिख देनी है। अब आते हैं अपने डेरिवेशन पर, ठीक है। डेरिवेशन पर आएंगे तो देखेंगे माना P1 P2 कोई एक ध्रुव क्या है, P1 P2 हमारे क्या है, ध्रुव हैं, जो लेंस L के क्या है, ये इस लेंस L के अपने ध्रुव हैं। माना कि लेंस T मोटाई का है, सपोज करो इसकी मोटाई अगर हम माने नहीं माने कोई दिक्कत नहीं, मानना चाहते हैं तो T मोटाई मान सकते हैं, ठीक है। जबकि दोनों ध्रुवों की त्रिज्याएं क्रमशः R1 और R2 मानना ही पड़ेंगी हमको, क्योंकि देखिए इधर हमें दो त्रिज्याएं, अगर दो ये P1 P2 हैं तो हमें दो त्रिज्याएं लेट करनी पड़ेंगी, ठीक है। जाहिर सी बात है अगर ये दो त्रिज्याएं हमें क्या करनी पड़ेंगी, लेट करनी पड़ेंगी। तो देखिए आइए, चलिए इतनी सी बात सबके समझ आ गई होगी। देखिए अब हमको प्रूफ किस फार्मूले से करना है, मैंने अभी अभी आपको बताया था N two upon V minus N one upon U equal to N two upon V minus N one upon U equal to N two minus N one upon में आर. मैंने बताया था इसी से प्रूव होगा। देखिए जब पहली बार आप एन वन का मान, एन वन जो विरल होता है सबसे पहली बार जब करते हैं तो एन वन का मान आपको एक रखना है, याद रखना। एन वन विरल, एन वन पहली बार रखते हैं तो एन वन विरल का मान वन रखे, मतलब जिससे हम लोग जहां पे वस्तु रखी होगी उधर एन का मान क्या होगा, वन होगा। इतनी बात समझिएगा, जिस तरफ वस्तु होगी उसका मान वन होगा। तो देखिए एन वन की तरफ हम लोग पहले वस्तु ओ, ओ को मान रहे हैं तो एन वन का मान वन रखेंगे और एन टू का मान एन रखेंगे। इतनी सी बात सबके समझ में आई। जिस तरफ वस्तु होगी उस तरफ का मान एक होगा, जिस तरफ वस्तु होगी उस तरफ का मान एक होगा। तो यहाँ पे आप लिखेंगे जब ओ वस्तु का कार्य करेगा, जब ओ वस्तु का कार्य करेगा, वस्तु का कार्य करेगा, जो अभी मैंने समझाया था वही यहाँ पे लिखना है, करेगा तो आई उसके लिए प्रतिबिंब का कार्य करेगा, आई उसके लिए प्रतिबिंब का कार्य करेगा, प्रतिबिंब का कार्य करेगा।
कार्य करेगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, एन टू बराबर हमें क्या रखना है, एन क्यों रखना है, क्योंकि वस्तु हमारी इधर रखी हुई है इसलिए एन वन का मान वन रखेंगे। जिस तरफ वस्तु उस तरफ के माध्यम का मान वन होता है, याद याद रखिएगा। तो देखिए एन एन वन का मान हमें कितना रखना है, वन, तो हम लोग रखेंगे इसी फार्मूले पे हमें रखना है, वन रख लिया। अब देखिए वी, वी है अपनी प्रतिबिंब की दूरी, क्या है अपनी वी अपनी है प्रतिबिंब की दूरी। तो देखिए यहाँ से ये, ये वस्तु का कार्य कर रहा है, तो मैंने लिखाया है कि जब ओ वस्तु का कार्य करेगा तो उसके लिए I dash का एक कार्य करेगा, प्रतिबिंब का कार्य करेगा। तो ये अपना प्रतिबिंब का कार्य कर रहा है, तो ये वस्तु की प्रतिबिंब की दूरी क्या है, वी डैश. तो इस वी के स्थान पर हम लोग क्या रखेंगे दोस्तों, वी डैश. समझ में आया। Minus N one, N one का मान हम लोग क्या रखेंगे, N two, sorry N two का मान हम लोग एन रखेंगे, गलती हो गई यहाँ पे, एन टू का मान हम लोग एन रखेंगे। अब ये एन वन, एन वन का मान वन रखेंगे। अब ये यू वस्तु की दूरी, तो वस्तु की दूरी कहाँ, वस्तु कहाँ पे रखी है अपनी, इस बार वस्तु यहाँ पे रखी है, तो वस्तु की दूरी क्या है, यू, तो हम लोग इसे यू कर देंगे। N two minus N one, N two का मान क्या है एन, अब माइनस एन वन का मान क्या है वन, और आर प्रथम त्रिज्या, प्रथम पी वन के लिए निकाल रहे हैं, देखिए ध्रुव पी वन के लिए निकाल रहे हैं, किसके लिए, ध्रुव पी वन के लिए, इसलिए आर वन कर देंगे, ठीक है। देखिए मैं एक बार फिर से समझाता हूं। सबसे पहले आपको ओ वस्तु रखनी है और I dash को प्रतिबिंब मानना है। तो देखिए जब आपको ओ वस्तु पर यहाँ पर वस्तु रखी है तो ये I dash प्रतिबिंब का कार्य करेगा, और जब यहाँ पे इसको एक बार वस्तु रखेंगे तो ये आई प्रतिबिंब का कार्य करेगा। देखिए हमने पहले कंडीशन में ओ पर वस्तु को रखा है तो आई अपने लिए प्रतिबिंब का कार्य कर रहा था, जहां पर वस्तु रखी होगी वहां उस एन का मान वन रखेंगे। तो एन वन था इधर, एन वन का मान हमने वन रखा, तो इधर एन टू का मान कितना रखना था, एन रखना था, एन रखा। अब देखिए वी प्रतिबिंब की दूरी, तो प्रतिबिंब का कार्य क्या कर रहा है, I dash, इसकी दूरी क्या है वी डैश, इसलिए हमने इसे क्या कर लिया है, वी डैश कर लिया है, ठीक। फिर इसके बाद minus one upon U, N N one का मान कितना था वन, और ये वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी क्या थी अपनी यू, यू देखिए यू ही था तो मैंने यू ही लिख दिया। फिर N two minus N one, इनका एन वन एन टू का मान रख दिया, ध्रुव पी वन के लिए था इसलिए इसको मैंने आर वन मान लिया, इसे मान लेते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब देखिए हम लोग को सेकेंड में क्या करना है, अब इधर होगा कि I dash अपना वस्तु का कार्य करेगा तो आई प्रतिबिंब का कार्य करेगा। पहले यहाँ पे मैं थ्योरी लिख लेता हूं, जब I dash वस्तु का कार्य करेगा, वस्तु का कार्य करेगा तब तब क्या होगा, आई प्रतिबिंब का कार्य करेगा। किसका कार्य करेगा, प्रतिबिंब का कार्य करेगा, प्रतिबिंब का कार्य करेगा। ठीक है दोस्तों, जब ये आई प्रतिबिंब का कार्य करेगा तो देखिए होगा क्या, अब हमको इसी फार्मूले पे रखना है। अब देखिए वस्तु किस तरफ हो गई अपनी, वस्तु इस तरफ हो गई, यानी एन टू का मान कितना हो गया, वन हो गया। मैंने बताया जिस तरफ वस्तु होगी उधर का मान हमेशा वन होगा, तो एन टू बराबर क्या हो गया वन। अब एन बराबर तो अपना एन हो जाएगा, एन वन बराबर क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, क्योंकि इधर वस्तु नहीं रखी हुई है। जिस तरफ वस्तु रखी होगी उस तरफ का मान वन होगा और एक तरफ का मान एन होगा। ठीक, इतनी बात क्लियर। अब देखिए चलते हैं, देखिए आपको एक तो ये भी दिखना चाहिए चित्र भी, तो देखिए यहाँ पे हमें वैल्यू रखना है तो एन टू का मान सबसे पहले हम रखेंगे, तो एन टू का मान कितना है वन, तो हम लोग रख देंगे वन। अब वी की बात कर लेते हैं, तो देखिए ये अपना वस्तु का कार्य कर रहा है तो ये प्रतिबिंब का कार्य कर रहा है, तो इधर से इधर तक दूरियां जो मापी जाएंगी इधर से मापी जाएंगी, तो इधर से इधर तक की फिर हम लोग दूरी देखेंगे तो कितनी दूरी है, वी दूरी है, तो हम लोग यहाँ पे रखेंगे वी रख देंगे। इसके बाद क्या है, माइनस का एन वन अपान यू, देखिए माइनस का एन वन, तो एन वन का मान कितना है अपने पास, एन वन का मान है एन, तो यहाँ पे कर देंगे एन अपान में यू. अब देखिए यू की बात करें लेते हैं हम लोग, तो यू की बात करेंगे तो देखिए आपने मैंने बताया था कि ये आपका वस्तु का कार्य कर रहा है, तो जब ये वस्तु का कार्य करेगा तो इसकी दूरी क्या है, वी डैश, तो यहाँ पे हमें करना होगा वी डैश, ठीक है। I hope ये समझ में आ रहा होगा वी डैश. अब equal to N two minus N one upon में आर, तो एन टू का मान कितना दिया गया है यहाँ पे, एन टू का मान यहाँ पे दिया गया है वन, तो वन माइनस के एन, अब देखिए N two minus N one था तो एन टू का मान मैंने रखा वन, अब एन वन का मान कितना है एन, तो यहाँ पे रखेंगे एन। अब देखिए ध्रुव पी टू के लिए था, किसके लिए, ध्रुव पी टू के लिए, इसका मान रख देंगे are to. अब देखिए यहाँ पे हमारा क्या था एन माइनस वन, तो हम लोग इसको भी एन माइनस वन बना लेंगे ताकि हमें आसानी हो जाएगी। देखिए क्या क्या आसानी होगी, समझ आ जाएगा अभी, एन अपान वी डैश. अब इसमें हम लोग माइनस अगर कॉमन कर लेंगे तो हो जाएगा एन माइनस वन अपान में are to, इसको मान लेंगे समीकरण नंबर दो। अब हम लोगों को कुछ नहीं करना, समीकरण एक को उठा करके समीकरण एक दो को जोड़ देंगे, ठीक है। देखिए अपना समीकरण एक ये था तो हम लोग लिखेंगे समीकरण फर्स्ट प्लस समीकरण सेकंड। देखिए जोड़ते हैं तो क्या होता है, लेफ्ट लेफ्ट की तरफ जोड़ दो, राइट राइट की तरफ जोड़ दो, तो एन अपान वी डैश और माइनस वन अपान में यू, और इधर जोड़ेंगे प्लस वन अपान में वी माइनस का एन अपान में वी डैश इक्वल टू, देखिएगा इसको जोड़ेंगे और इसको करेंगे तो एन माइनस के वन अपान आर वन और माइनस एन, ये देखो प्लस था, प्लस करना था हमें, लेकिन ये माइनस था तो plus minus minus N minus one upon R two इतना कर देंगे। अब देखिए यहाँ से एन अपान वी डैश ये कैंसिल हो गया, तो अपने पास बचा one upon V minus one upon में U equal to N minus one, यहाँ से कॉमन कर लेंगे तो जैसे ही एन माइनस वन हम लोग यहाँ से कॉमन करेंगे तो अपने पास निकल के आ जाएगा one upon R one minus one upon में are to, क्या निकल के आएगा one upon R one minus one upon में are to. तो ये फार्मूला आपके पास निकल। अब देखिए one upon V minus one upon, आपने फार्मूला पढ़ा होगा वन अपान एफ बराबर one upon V minus one upon U, आपने हाई स्कूल में पढ़ लिया होगा, किसके बराबर होता है वन अपान एफ के बराबर। तो इसके स्थान पर हम लोग क्या लिख देंगे वन अपान में एफ, तो यहाँ पे हो जाएगा वन अपान एफ। देखिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, देखिए ये क्या हो जाएगा वन अपान एफ, तो ये हो जाएगा one upon F equal to N minus one और अपने पास क्या है one upon R one minus one upon R two. I hope दोस्तों ये यही फार्मूला, यही प्रूविंग थी, यही एक पतले लेंस के लिए अपवर्तन का सूत्र होता है। समझ में आप सभी के आया होगा। देखिए एक बार मैं फिर से समझाने की कोशिश करूंगा थोड़ा स्पीड में। देखिए कुछ नहीं था इस पर, बहुत ही नॉर्मल था, बस इसमें आपको क्या समझना था अब लास्ट में मैं फिर से समझाऊंगा। पतले लेंस के लिए अपवर्तन का सूत्र था।
इस पर एक पतला लेंस बना लिया, लेंस को एल मान लिया, इस पर दो ध्रुव दिख रहे हैं आपको, तो पी वन पी टू मान लिया। अब इधर एक ओ वस्तु, ओ वस्तु रखेंगे तो यहाँ पे इसका प्रतिबिंब I dash बनेगा और ये आई बनेगा। क्यों बनेगा समझा दिया था। अब देखिए ये जब वस्तु का कार्य करेगा, इतनी बात याद रखना है, जब ये ओ डैश वस्तु का कार्य करेगा तो इसके लिए I dash प्रतिबिंब का कार्य करेगा। एक बार एक कंडीशन में ये हो जाएगा और एक कंडीशन में ये हो जाएगा, I dash जब वस्तु का कार्य करेगा तो इसके लिए आई प्रतिबिंब का कार्य करेगा। दूसरी बात, जिस तरफ वस्तु रखी होगी उधर का मान वन होगा, जिस तरफ वस्तु रखी होगी उस माध्यम का मान वन होगा। बस आपको ये वाला अगर कल आपने डेरिवेशन देखा हुआ था, इस डेरिवेशन पे आप वैल्यू रख लेंगे, आपका जो दोनों बार रखेंगे दोनों को उठा के जोड़ देंगे, आपका समीकरण निकल के आ जाएगा। तो I hope दोस्तों किस किस के समझ में आया कमेंट करके जरूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट क्लास और नेक्स्ट टॉपिक और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।